नमस्कार मैं हूँ आपकी गार्डनर दोस्त नेलता गार्डनिंग विद आर्ट चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है जैसा कि फ्रेंड्स आप देख रहे हैं यह में मेरे हाथ में आम की गुठलिगा है और कुछ मैंने लिए हैं सेव के बीज तो इनसे मैं आज क्या बनाने वाली हूँ आप सोच भी नहीं सकते ना तो मैं इने उगाने वाली हूँ फ्रेंड्स और ना ही मैं इनसे कोई खाद बनाने वाली हूँ और मैं इनसे बनाने वली हूँ बहुत ही खुबसूरत से DIY तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो और फ्रेंट्स आखिर तक वीडियो जरूर देखना क्यूंकि जो इतने मैंने अलग लग डिजाइन के DIY बनाई है ना हमकी गुठलियों से आप सोच भी नहीं सकते और बहुत ही खुबसूरत से कोई पैसा पाई इसमें नहीं लगता और फ्रेंट्स मैंने अपने पिछले एक वीडियो में कलर मिक्स करने बताए हैं कि पांच कलर के साथ ही हम कैसे अच्छे से पेंटिंग कर सकते हैं और कलर मिक्स कर करकरा करे अलग-लग कलर बना सकते तो फ्रेंस वो वीडियो आपने अभी तक नहीं देखी तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी उसे भी जुरूर चेक आउट कीजेगा तो फ्रेंस वीडियो को बीच वीच में स्किप मत कीजेगा जितनी भी आम की गुटलिया हैं सब का डिजाइन अलग लग है और जो सेव के बीच है उनका भी मैं डियाइवाई बनाने वाली हूं आपने कभी सोचा ही नहीं होगा कि बीच से भी डियाइवाई बन सकता है तो देखिए फ्रेंस मैं बना रही हूं लेडि वग अलग लग डिजाइन से और फ्रेंस एक मैं गुटली पे गुरत सा सीनरी का डिजाइन तो आपने जो है वीडियो पूरी देखनी है और फ्रेंस अच्छी लगे तो लाइक शेयर और कमेंट जरूर करना और अभी तक मेरे चैनल पे फ्रेंस नए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मोटिफेशन के लिए एक कमेंट जरूर चोड़े कि आपको वीडियो कैसे लगी मेरे डी आई वाई फ्री के कैसे लगी ये भी बताना क्या आपने ये वीडियो इस तरह की आम की गुठलियों के डेकोर पीस कहीं पहले देखें हैं फ्रेंस ये भी मुझे बताना या आप मेरी वीडियो में पहली वार और आप्या की गुटलीयों थे सबने जा रहे हूं ख्रो क्या क्वेड़ी घुंको हैं कि cat at हुट मुझे वह भी बताना कि इसे और क्या क्रियेटिवीटी हो सकती है कि छान्य प्रेंड्स एक मैं कि घुटली पे बनाने जारी थो प्रेंड्स श्चले जो लिखार लुगों को अच्छे से वोश खुछ में जो बनाऊंगी ÇokOSE हुद्धा ए सबसिते एक प्ररश। चैनल पर आप बने रही है और मेरा चैनल जुरूर सब्सक्राइब कीजिए रोज के नए नए लेटेस्ट आइडिया देखने के लिए प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और देखे मैं चली बना रही हूं आपने चली खाई होगी कभी देखे बहुत खूबसूरत बनकर लगेगी जब मैंने बना के रखे DIY फ्रेंस कोई नहीं कहता कि यह आम की गुठलिगा है फ्रेंस इनके उपर मैं एक के उपर और और जैन्स मैंने पिछले साल बनाए थे इस साल नहीं बनाए है वो भी मैं फिर कभी शेयर करूंगी आपको इ इसलिए वो नहीं बनाए तो इनके उपर मैं हर तरह की पेंटिंग कर सकती हूं आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर बनकर DIY आएंगे अगर आपके पास आज पास कहीं पे भी आपको पत्थर नहीं मिल रहे बड़े बड़े पत्थर जो स्टोन होते हैं उन पे पेंटिंग करके भी हम डेकोरेट कर सकते हैं अपने गार्डन को बट कहीं वार ऐसा होता है कि फ्रैंस स्टोन हमारे सिटी में आज पास नहीं मिलते हमारे को बजार से खरीदने पड़ते हैं इसलिए आम की घुटलियों को हम अगर डेकोर पीस के रूप में यूज करते हैं तो कोई बनने के बाद आप जरूर को होगे कि बहुत अच्छा आइडिया बताया है तो देखे फ्रैंस अब मैं इस पे ब्लू कलर लाइट ब्लू बनाया है मैंने इसमें वाइट मिक्स करके तो इससे मैं इसका यह दूसरे कलर का लेडी बग मनाऊंगी जितने भी मैंने लेडी लग लग हैं तो बहुत सुन्द नहीं यह मैं सिनरी बना रही हूं उपर से जहरना निक आ रहा है बैता हुआ लेडी बग भी एक मैंने स्काइब लू का बनाया था वह पीछे निकल गई है मिरे लग रहा है वीडियो देखे यह जहरना बैता हुआ रहा है ना तो फ्रैंस म कुछ भी ड्रानी किया मैं डायरेक्ली कलर से ही पेंट से ही बनाती चली जा रही हूँ जो भी मेरे दिमाग में क्रेटिविटी आती है वो ही मैं करती रहती हूँ फ्रैंस मैंने कहीं से कोई आइडिया नहीं देखा है मैं वस अपने दिमाग से जैसे पहाड़ी एरिये पे जाते हैं कुछ दिखाई देता है पहाड पीछे बरफ से डखे हुए वही मैं इस इनरी इस आम की गुटली पे बनाने जा रही हूँ तो बनने के बाद बहुत सुंदर लगेगा जब हम इसको डेकरेट करते हैं गार्डन में तो गार्डन के कालू की ही अलग लगता है साथ अपने फ्रेंस इसका ये फाइदा है कि जब फ्री की चीज होती है वो हमें और भी ज़्यादा अच्छी लगती है जब बहुत सारे पैसे लगा के गार्डन को डेकरेट किया तो क्या किया फ्री में करो डेकरेट आप अपने गार्डन को अब मैं ब्लैक कलर से इसको हाइलाइट कर रही हूँ आप देखना कितना सुन्दर लगेगा इस दोनों साइड में चोट चोटे ट्री का लुक दे रही हूँ ट्री बना रही हूँ जैसे दूर से पेर दिखते हैं ऐसी इनरी में कहीं पहाड़ी एरिये पर जाते हैं तो वह ही लुक देने जा रही हूँ बीच में सेंटर में से बैठता हुआ नदी जह जरना कुछ भी कहलो वह बनाया है मैंने और उपर को मैंने पहाड़ बनाऊंगी फ्रेंस पहाड़ जो उपर से बरब से डखे हुए बनाने जा रही हूँ आप देख सकते हैं आम की गुटली का बिल्कुल भी नहीं पता चलता कि यह आम की गुटली है अगर मैं बिना बताए आपको पेंट करके दिखाती तो आपने बिल्कुल भी नहीं कहना था कि यह आम की गुटली है तो कितनी अच्छी सिंडरी बनेगी फ्रेंस तो और फ्रेंस जो सेब के सीट्स थे उनसे भी मैं बहुत सुंदर देखिए मैंने बहुत सुंदर सा ये फ्लार्स बनाए है ये क्रीम वाली डिब्बी है निविया क्रीम की इस पे फ्रेंस कलर इसका पिंक ही था डिब्बी का तो मैंने इस पे किसी तरह की पेंट नहीं की दे आपको कैसे लगे मेरे को जरूर बताना कमेंट में देखिए कोई नहीं कहता कि ये आम की घुटलियां पड़ी हैं कहीं भी रख लो कोई फेरी गार्डन में रख लो कैसे भी रख लो देखिए मैं लग लग डिजाइन से आपको रख के दिखा रही हूं झात बात बदे कमें रख लो अ भाझा हैं